हेलो इस्टुडेंट्स वैलकम टू आर चैनल गेट एंड एसी इलेक्ट्रिकल इलेक्रोनिक्स इंटेंड आज का हमारा टॉपिक है छुपारुस्तम मीन्स ट्रांस कंडक्टेंस एंप्लीफायर सर्किट मैंने इसे छुपारुस्तम क्यों कहा हम लोग जानते हैं वल्टेज ए एंड ट्रांस कंडक्टेंस चार एंप्लीफायर होते हैं बेसिकली ओके अब ज्यादा तर कोश्चन जो आते हैं वोल्टेज एंप्लीफायर या फिर करेंट एंप्लीफायर पर आते हैं अगर कभी आपके सामने कोश्चन आ जाए ओन ट्रांस रेजिस्टेंस या फिर ट्रा बात करेंगे, ideal condition के बारे में बात करेंगे, practical condition के बारे में बात करेंगे, याद रखेगा this topic is very very important for written exam as well as interview purpose, interview में बहुत अच्छे question पूछे जाते हैं, मैं आपको बताऊंगा कैसे question आप लोगों से पूछे जाएंगे, तो चलिए, देखते हैं कौन-कौन से है important points, यह आपके स circuit of transconductance amplifier circuit, यहाँ पर हमने एक voltage source लगाया है, transconductance का मतलब है जो voltage को current में convert कर दे, with amplification, right, यहाँ आपने लगाया voltage, यह इसे convert कर देगा current में, और यह होता है symbol GM, that is the transconductance, so what are the ideal condition and practical condition, तो first of all about me, myself Sanjay Rathi, I have qualified engineering services exam three times, I am having 18 years of teaching experience and I have mentored more than 1 lakh students for EAC, gate and PSU's, आप मेरे experience का फाइदा लेना चाहेंगे, पहुत ही simple है, strategy for top rank, अगर आप किसी भी exam में top करना चाहते हैं, तो सबसे पहले work किजिए on basic concept, हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं, bite size videos, concept booster, जिसे हम लोग explain करते हैं within 10 minutes, तो आज इस चैनल को subscribe कीजिए और अपने basic concept ठीक कीजिए, फिर number of questions बनाएए from standard textbook, और उसके बाद बनाएए previous year questions, और एक philosophy ध्यान रखिए, क्या, no study, no confusion, जब आप कुछ पढ़ते ही नहीं, तो confusion कहां से आएगा, more study, more confusion, जब आप बनाएंगे, questions बनाएंगे, previous year questions बनाएंगे, तो बहुत सारे doubts आएंगे, queries होगी, confusion होगे, तो कौन clear करेगा, एक authentic source चाहिए, जो इन सब को clear करे, मैं आपके doubts clear करूँगा, मैं आपको बताऊंगा कि previous year question कैसे handle किया जाता है, कौन कौन से question बनाने होते हैं, textbook से, basic concept में command कैसे की जाती है, मैं कहा हूँ फिर, मैं हूँ on India's largest learning platform, that is an academy, आपने हमारी anthem जरूर सुनी होगी, let's crack it, full motivation आएगा, बड़े सपने देखने लगोगे, चाहिए आप किसी भी remote areas में क्यो न रहते हो, अब आपको Delhi, Hyderabad, Bangalore कही जाने की ज़रुरत नहीं है, बस आप बड़े सपने दे देखिए, डेट में टॉप कीजिए, Engineering Services में टॉप कीजिए, ऐसा सपना देखिए, हम आपकी मदद करेंगे इन सपनों को पूरा करने में, मैं अकीला नहीं हूँ, इंडिया के topmost faculties मेरे साथ है, वो आपको हर कदम कदम पर बताएंगे, tips and tricks देएंगे, डाउट टेरिंग से कर आ रहा हूँ, एक regular course for EAC, GATE and PSU, 2021, 22 and 23, 1 year program, 2 year programs and 3 years program, right, proper students, final year students, third year students, second year students, first year students, तयार हो जाइए for smart work, hard work नहीं करना है, smart work करना है, right, अगर आप वाखे इन exams में top करना चाहते हैं, तो आज ही मेरा code यूज कीजिए for 10% discount and for my personal guidance, और इन सबजेक्स को आप YouTube में या special classes में देख सकते हैं, these are totally free, okay, तो चलिए देखते हैं, आज का हमारा topic, Transconductance Amplifier, आपके सामने दिखाई दे रहा है, एक equivalent circuit, लेकिन देखे, अब जब ये बना हुआ है ना, तो आपको समझ में नहीं आ रहा है, कौन पहले आया, कौन बाद में आया, तो चलिए, मैं आप लोगों के concept clear कर देता हूँ, बिलकुल fresh page के साथ, तो देखते हैं जब यहाँ, सबसे पहले किसी भी circuit का equivalent circuit बनाना हूँ, तो आप उसको represent कीजिए, input side, input resistance से, Transconductance, मतलब आपको output में current चाहिए, तो output में आप 010 equivalent बनाईए, ये, ये होता है 010 equivalent, this is the R0, right, अब ध्यान देखे, यहाँ, जो voltage आ रहा है, वी आई, इस voltage को ये current में convert करेगा, तो यहाँ पर देखे, जी small m into वी आई, conductance into voltage, that is the current, Z small m into वी आई, and this is nothing but equivalent circuit of transconductance, तो सबसे पहले आप इसे बनाईए, अब आपको clear हो गया होगा, अब यहाँ, एक external voltage source लगा, Rs, और यहाँ लगाईए, Vs, right, सबसे पहले इस figure को जरूर समझेगा, आपको interview में इसे बनाने के लिए बोला जाएगा, draw the equivalent circuit of transconductance amplifier, right, इसके across हमें चाहिए, I0, अब देखे, यह हो गया circuit, अब ideal condition की बात करते है, ideal condition, ideal condition, मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, जवाब किस sequence में दिया जाता है, यहाँ पर point देखे, RI, जो होना चाहिए, हम चाहते है, पूरा का पूरा voltage यहाँ आ जाए, तो RI should be very, very greater than Rs, यह हुई practical condition, what is the ideal condition, RI should be infinite, right, अब point देखे, अगर RI infinite है, तो इसके अंदर कितना current ज 0, ii is equal to 0, and vi is exactly equal to vs, vi is exactly equal to vs, to what is the ideal condition, RI should be infinite, अब मैं अगर इसकी practical condition बोलू, कि RI क्या होना चाहिए, जब हमको ideal condition मालूम है infinite, वो तो हो नहीं सकता, तो normally बच्चे जवाब देते हैं, it should be very, very high, लेकिन जैसा कि, हम जानते हैं, बताइए, कि यह line बढ़ी है या छोटी है, तो ह हम इसका जवाब दे सकते हैं, हाँ, जरूर comparative तब में बता सकते हैं, no, this line is very, very greater than this second line, वैसे ही हम comparative तब में जवाब दे सकते हैं, RI should be very, very greater than RS, हमेशा आपको यह जवाब देना है practically, RI should be very, very greater than RS, और ideally, RI should be what, infinite, similarly, हम चाहते हैं, पूरा का पूरा करेंट किस से जाए, RL से and a practical condition, R0 should be very, very greater than RL, कभी भी आप ऐसा मत बोलिए कि R0 should be very, very high, हमेशा comparative तम में बताइए, उसके बाद ध्यान दीजे, अब यह R0 infinite नहीं हो सकता, तो यहाँ से current divide rule लगाए, तो आपको मिलेगा I0, I0 is equal to gm into vi upon R0 plus RL, अगर आपको RL से current चाहिए, तो R0 से multiply कीजे, यह हो ग आप यहाँ से निकालिए, I0 upon vi, this is nothing but gm R0 upon R0 plus RL, this is called, this is called external gain, G capital M, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मैं 2gm यूज कर रहा हूँ, 8g small m, that is called internal gain, यह internal gain of the amplifier है, यह जो actual में हमें मिल रहा है, I0, वो कुछ losses के बाद मिल रहा है, R0 के across भी कुछ current गया होगा, ध्यान दीजेगा, external gain is always less than what, internal gain, external gain is always less than internal gain, यह point आप note कर लीजे, उसके बाद आपको जो ध्यान देना है, RI infinite होना चाहिए, R0 infinite होना चाहिए, practically it should be very very greater than Rs, and R0 should be very very greater than RL, कभी भी आप इसका उल्टा मत बोलिए, कि यहाँ पर जैसा हमने बोला न, RI should be very very greater than RS, तो आप यह मत बोलिए, RS should be very very less than RL, या फिर यह मत बोलिए, कि this RL should be very very less than what, R0, बोलोगे सरा बात तो वही बोल रहा हो, कि R0 is very very greater than RL, या फिर, RI should be very very greater than RS, नो, बात एक है, लेकिन जब मैं यह बोलता हूँ, या फिर मैं यह बोलता हूँ, तो मैं amplifier design कर रहा हूँ, क्या है design कर रहा हूँ, मैं amplifier, condition इस पर है, और जब मैं RS को बोलता हूँ, इसका मतलब मैं voltage source design कर रहा हूँ, और जब मैं बोलता हूँ, RL should be very very less than R0, तब मैं RL के उपर condition डाल रहा हूँ, तो कभी भी user पर condition मत डालिये, ना तो voltage source पर condition डालिये, condition जो होनी चाहिए, वो हमेशा amplifier पर होनी चाहिए, तो चलिए, आपको बहुत सारी बाते समझ में आए हूँगी, आज ही आप हमारा channel subscribe कीजिये, for one year या फिर two year with my code for personal guidance and 10% discount, और साथ में EMI options available है, all credit card and SDFC debit card पर, ओके तैंक यू फो वाचिंग, good day and good luck, take care, thank you.